हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है Saurabh Bajaj और वापस आपके लिए लेके आया हूँ सेल्स की कुछ ऐसी मास्टर चीजें, कुछ ऐसी मास्टर टिप्स जो आपको बहुत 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 सेल्स करियर में आगे लेके जाएँगी। और भले आप बिजनेस ओनर हैं या आप किसी कंपनी में सेल्स देखते हैं, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। इसका टॉपिक है to become the best salesman in the world, क्योंकि ये जो बुक, जो चीजें मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ ये इस किताब से हैं। इस किताब का नाम है the greatest salesman in the world. The greatest salesman in the world Og Mandino ने लिखी थी। ऑग मैंडिनो बहुत बड़े, बहुत फेमस ऑथर हैं और एक करोड़ चालीस लाख कॉपीज इस किताब की बेच चुके हैं। एक करोड़ चालीस लाख से भी पहले, क्योंकि मैंने खुद ये बुक तीन चार साल पहले खरीदी थी और आज इसमें से कुछ चीजें आपसे शेयर करना चाह रहा हूं मैं। और अगर आप बनना चाहते हैं सीरियसली बेस्ट सेल्समैन आप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर लास्ट तक देखें। सो फ्रेंड्स, जब हम सेल्स की बात करते हैं, so to become the best salesman in the world, a very very important thing that comes is to to really master our emotions. हम ह्यूमंस, एक इंसान की एनर्जी जो है सिर्फ इमोशंस में छुपी है। इमोशन का मतलब होता है ई मोशन, एनर्जी इन मोशन। और सेल्स, जैसा मैंने पहले भी बोला है, अपनी एनर्जी, अपने उत्साह का ट्रांसफर है। तो इसलिए इमोशंस पे ध्यान देना बहुत ज्यादा जरूरी है। If we can master our emotions, we can become the best salesman. अगर हम हमारे इमोशंस पे कंट्रोल पा लें, उनको कंट्रोल कर लें, तो हम बेस्ट सेल्समैन बन सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कौन से हैं ये दस इमोशंस। दस इमोशंस मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। तो सबसे पहला इमोशन एंगर, गुस्सा। बहुत बार ऐसा होता है जब हम मार्केट में जाते हैं, बहुत सारी चीजों पे, कंपनी को लेके, हमारे घर के हालात को लेके, किसी भी चीज को लेके अगर हमें गुस्सा आता है तो हम बहुत अच्छी सेल्स नहीं कर पाएंगे। अपने गुस्से को कम करना, कंट्रोल करना आपकी मन को स्थिरता देगा और सेल्स पे फोकस करने देगा। ऐसा बोलते हैं कि आपका पांच मिनट का गुस्सा, आपका पांच मिनट का गुस्सा आपकी पांच घंटे की प्रार्थना को बराबर कर देता है। आपका पांच मिनट का गुस्सा पांच घंटे की प्रार्थना को बराबर कर देता है। इतना बेकार होता है गुस्सा। तो इसलिए जब आप सेल्स करने जा रहे हैं तो एंगर से बहुत दूर रखिए। बहुत बार ऐसे लोग मिलेंगे आपको जो आपको गुस्सा दिलाएंगे। ऐसे <laughs> डिस्ट्रीब्यूटर्स हो सकता है या ऐसे दुकानदार मिल सकते हैं, ऐसे दूसरे कंपनी के लोग मिल सकते हैं, लेकिन अपने आप को शांत रखें और अपने काम पे फोकस करें।
दूसरा इमोशन आता है जेलसी। कभी हम मार्केट में देखते हैं कि इस कंपनी का प्रोडक्ट उतना ज़्यादा बिक रहा है, उस कंपनी का प्रोडक्ट उतना ज़्यादा बिक रहा है और हमें लगता है यार कि मैं क्या कर रहा हूँ, और हमें बहुत ईर्ष्या जलन होने लगती है उस कंपनी से, फिर हम नेगेटिव सोचने लगते हैं कंपनी के बारे में। जब हम उन चीजों पे फोकस कर रहे हैं तो जो हमारे इमोशंस है, जो हमारे अंदर एनर्जी है, वो हम बहुत गलत डायरेक्शन में फेस कर रहे हैं। वो ऐसा है कि हमें जाना इस रास्ते है पर हमारा पूरा फोकस इस रास्ते पे लगा हुआ है, तो हम कभी भी अपने उद्देश्य पे, अपने जगह पे नहीं पहुँच पाएँगे। इसलिए जेलेसी, ईर्ष्या, जलन वाली भावना किसी भी ब्रांड से, किसी भी कंपनी से हो, किसी भी बंदे से हो, बहुत बार आप आदमी से रिलेट करते हैं, कोई भी आदमी का कोई लेना देना नहीं है आपकी ब्रांड से, आपकी सेल से, आपके लक्ष्य से। तो अपने लक्ष्य पे फोकस रखें, कभी भी जेलेसी की भावना को डोमिनेट ना करने दें। तीसरी चीज है कंपैरिजन। बहुत इजीली हम लोग कंपेयर करने लग जाते हैं और मार्केट में भी वो कंपैरिजन बोलने लग जाते हैं कि देखो मेरा प्रोडक्ट इससे ऊँचा है, उसका प्रोडक्ट मुझसे नीचा है, और वो ऐसा नहीं करते, वो वैसा नहीं करते, ये तो कंपनी बेकार है, ऐसा करते हैं। कभी भी हमें कंपैरिजन के अंदर नहीं जाना। जब भी हम कंपैरिजन कर रहे हैं, कंपैरिजन हमारी एनर्जी को नीचे लेके जाता है। जब हमारी एनर्जी नीचे जाती है तब हम फिर अपने कॉम्पिटिटर ब्रांड के लिए गलत बोलेंगे, किसी के लिए उल्टा सीधा बात करेंगे, किसी SALESMAN से लड़ पड़ेंगे, किसी डिस्ट्रीब्यूटर से लड़ पड़ेंगे। तो इस तरह की चीज हो सकती है। इसीलिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि कभी भी कंपैरिजन में मत जाएँ। अपने प्रोडक्ट को, आपका प्रोडक्ट अच्छा है, बेस्ट है, आप अपने प्रोडक्ट की तारीफ करें, पर कंपैरिजन में ना जाएँ और ना किसी प्रोडक्ट की कभी भी बुराई करें। हमारी कंपनी के अंदर हमारा एक रूल है that we never lie to sell, कि हम माल बेचने के लिए झूठ नहीं बोलते, और उसका एक पॉइंट है कि हम कभी कॉम्पिटिटर की बुराई नहीं करते। कभी भी मार्केट में कहीं पे भी हम कॉम्पिटिटर की बुराई नहीं करते, हमेशा तारीफ करते हैं। इसलिए कभी भी आप कंपैरिजन में मत जाएँ, अपने आप को सर्वश्रेष्ठ बनाएँ। चौथा इमोशन है फियर। कई बार हमारे अंदर डर की भावना बहुत बहुत स्ट्रांग होती है। डर ऐसा होता है कि हमें और कुछ सोचने नहीं देता, सिर्फ हम हमारे दिमाग में बुरे ख्यालात डालता रहता है कि मेरे साथ ऐसा हो जाएगा, मेरे साथ वैसा हो जाएगा। असल में कुछ हो नहीं रहा है, सिर्फ हमारा ही मन बार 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 नेगेटिव चीजें सोच सोच के सोच सोच के उस डर को और ज्यादा पोषण देता रहता है और वो डर पेड़ की तरह बड़ा होने लग जाता है। इसीलिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि अपने डर पे काबू पा सकें, क्योंकि जब आप मार्केट में जा रहे हैं आपको नीडर होना आपका काम है। आप पूरी कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे हो, कंपनी के पीछे पचास, सौ, दो सौ, हजार लोग आपसे आशा रख के बैठे हैं, उनका घर आप चला रहे हो। तो जब एक सेनापति या कोई भी फौजी जब जाता है तो डर के नहीं जाता, नीडर होके फुल एनर्जी, फुल पावरफुल जोश के साथ जाता है। तो इसलिए जरूरी है कि आप भी ये फियर को कभी डोमिनेट ना करने दें।
पांचवी जो चीज़ है वो है प्राइड। कई बार हमें बहुत अहम होता है, अहम भी एक तरह का इमोशन है, पर अहम ऐसा इमोशन है कि आपको पूरी तरह दबा देगा, पूरी तरह खत्म कर देगा। इसलिए अहम को कभी ओवर पावर मत करने दें, अपने घमंड को कभी सिर पे ना चढ़ने दें और कभी घमंड करें ही नहीं। हम सब इंसान हैं, सब लोग अपने परिवार के लिए, अपनी कंपनी के लिए काम कर रहे हैं, सब लोग अच्छा करना चाहते हैं और हमें भी यही सोचना है कि सबकी भलाई में हमारी भलाई है। तो इसलिए कभी भी किसी तरह के घमंड को कि मैं उससे बेहतर हूँ या वो मुझसे बेहतर कैसे हो सकता है, इस तरह की भावना कभी मन में ना आने दें या मैं सबसे बेहतर हूँ, इस तरह की भावना को कभी मन में ना आने दें, किसी भी तरह के घमंड को अपने सिर पे ना चढ़ने दे। और मैं तो अक्सर ये चीज़ उदाहरण देता हूँ कि भाई घमंड तो रावण जैसे सर्वश्रेष्ठ पंडित का नहीं रहा तो हम क्या चीज़ हैं, इसलिए घमंड को कभी अपने सिर पे ना चढ़ने दें। छठा जो इमोशन है वो है ओवर कॉन्फिडेंस। दोस्तों आत्मविश्वास होना बहुत अच्छा है, बहुत ज़रूरी है। बिना आत्मविश्वास, बिना कॉन्फिडेंस के तो हम एक पत्ता भी नहीं हिला सकते। कितनी बार आप देखते हो कि कोई आदमी आता है, छह फुट लंबा है, सीना चौड़ा है, मज़बूत है, और जब उसकी आवाज़ सुनते हो और उसका कॉन्फिडेंस देखते हो तो लगता है यार ये तो बहुत ढीला है। तो आत्मविश्वास तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप कुछ भी कर रहे हैं उसके लिए आत्मविश्वास चाहिए, पर आत्मविश्वास की एक सीमा है, उसके ऊपर जब वो चला जाता है तो उसको हम ओवर कॉन्फिडेंस बोल देते हैं। ओवर कॉन्फिडेंस तो आपका आत्मविश्वास है कि आप एक बेहद अच्छे SALESMAN हैं, ये हुआ आपका आत्मविश्वास। पर अगर आप सोचने लग जाएँ कि सिर्फ़ और सिर्फ़ और सिर्फ़ आप ही एक अच्छे SALESMAN हैं, तो ये हो जाता है ओवर कॉन्फिडेंस, और ओवर कॉन्फिडेंस हमेशा हमें मुँह के बल गिराता है। इसलिए अपने आप को चेक करते रहें और ध्यान करते रहें कि आप अच्छे हैं, बेहद अच्छे हैं, बहुत अच्छी बात है, पर आप सबसे अच्छे हैं ऐसा ना सोचें। और भी लोग हैं, और भी लोगों को घर चलाना है, और भी लोगों को काम करना है। तो ओवर कॉन्फिडेंस को कभी अपने सिर पे ना चढ़ने दें। सातवां बहुत इंपॉर्टेंट जो पॉइंट आ जाता है कॉम्प्लेसेंट। कितनी बार हम लोग क्रिकेट देखते हैं और जब इंडिया बैटिंग कर रही होती है तो हमें लगता है यार थोड़े से रन अच्छे बन गए, अब ये लोग लापरवाही में ना आ जाएँ, ये कॉम्प्लेसेंट ना हो जाएँ। तो कॉम्प्लेसेंट का मतलब होता है कि जब थोड़ा सा हम हमारी ज़िंदगी में सक्सेस या हमारे करियर में सक्सेस आने लगता है तो हम लोग लापरवाह हो जाते हैं। वो लापरवाही का जो रिज़ल्ट है वो इतना नेगेटिव है, इतना नेगेटिव है, आ, क्या शब्दों से आपको बताऊँ। कितनी बार आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा है, और हमारी इंडस्ट्री के अंदर इतने सारे टैलेंटेड सेल्स के लोग हैं, इतने सारे सेल्स के इतने बढ़िया लोग हैं जो डिस्ट्रीब्यूटर से जिनके रिलेशन बहुत अच्छे हैं, नेटवर्क बहुत अच्छा है, मेहनत बहुत कर सकते हैं, लेकिन कुछ अपनी चीजों के कारण वो इतने लापरवाह हो गए कि वो लाइफ में आज भी बस बहुत एक छोटे से लेवल पे एक छोटी सी जॉब लेके रह गए। इसलिए कॉम्प्लेसेंट लाइफ में मत हो, हमेशा सतर्क रहें, अवेयर रहें, अलर्ट रहें कि क्या चल रहा है और आपको अपने आप को कैसे बेहतर करना है।
आठवां जो इमोशन है वो है परसिस्टेंट, कि हमेशा अपने असूलों पे परसिस्टेंट रहना, मजबूत रहना। बहुत बार जिंदगी में ऐसा दौर आएगा कि लोग हमें कहेंगे कि तू जो रास्ते में जा रहा है तू पागल है, तू गलत कर रहा है, तू नहीं कर पाएगा, तू छोड़ दे। लेकिन हमें पता है कि हमारी मेहनत के अंदर, हमारी शिद्दत के अंदर, हमारी ईमानदारी के अंदर हमने कोई कमी नहीं छोड़ी है, इसलिए वो मेरे को रिजल्ट मिलना ही मिलना है। तो कई बार हमें दूसरों से हटके चलना पड़ता है, अपने रास्ते पे, अपने असूलों पे कायम रहना पड़ता है, परसिस्टेंट रहना पड़ता है। तो वो परसिस्टेंसी दिखाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और नौवीं जो चीज है वो है वरी, मतलब चिंता। चिंता एक ऐसा जहर है जो धीरे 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 सबको खाता है, इसलिए किसी भी चीज की चिंता से अपने आप को दूर करें। ये सोच के हम लोग टेंशन में आ जाते हैं, अरे यार इस टाउन में जा रहा हूँ, इसमें माल नहीं बिकता, मेरा प्रोडक्ट महँगा है, वो डिस्ट्रीब्यूटर सपोर्ट नहीं करता, वो ये नहीं करता, और वो चिंता ही हमें खाने लग जाती है। चिंता जितनी करेंगे उतने ज्यादा नेगेटिव थॉट्स और बढ़ने लग जाएँगे। अगर इस बार सेल नहीं करी तो पता नहीं कंपनी वाले क्या बोलेंगे, मेरा सीनियर क्या बोलेगा, इस तरह के थॉट्स दिमाग में आने लग जाते हैं। तो इन चीजों से बिल्कुल अपने आप को सेपरेट रखें, इन चीजों से दूर रखें। चिंता की जगह फोकस को उस जगह पे लाएँ जहाँ से रिजल्ट मिलने हैं। अपनी एनर्जी का अलाइनमेंट आपको करना है। तो किसी भी तरह के जब चिंता के ख्याल दिमाग में आने लग जाए, अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा, वैसा हो गया तो क्या होगा, ऐसा कर दिया तो क्या होगा, तो अपने एक गहरी सांस लें और अपनी एनर्जी को अपने गोल्स लिखना शुरू कर दें और अपने गोल्स में लिखें कि क्या टारगेट है, कहाँ पहुँचना है, क्या रास्ता है। चिंता उसका रास्ता नहीं है। और दसवां एक बेहद इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो है पेशेंस। पेशेंस मतलब धीरज, अपना आपको एक सहज के काम करना, क्योंकि कई बार हम रिजल्ट्स करते हैं, जो भी काम करते हैं, जो एक्शंस लेते हैं, उसका रिजल्ट एकदम से नहीं मिलता, हमें पेशेंस रखना पड़ता है। एक बीज को जब बोते हैं तो पेड़ उगने में बहुत समय लग जाता है, इसीलिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप पेशेंस रखें, लगातार एक्शंस करते रहे। और एक लास्ट पॉइंट जो मैं आपसे शेयर करूँगा, जो इन पूरे 10 के 10 पॉइंट्स को सूत्र में बांधता है, वो है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंट रहना। जो भी चीज जिस रास्ते पे चल रहे हो, अपने आप को निरंतरन निरंतरन उस पे बेहतर करते रहना। 10 डिग्री चेंज, 10 डिग्री चेंज एक कॉन्सेप्ट है सेल्स में कि अगर आप अपने आप को सिर्फ 10 डिग्री या 10% बेटर कर सको, मानो आप आज यहाँ हो, अपने आप को 10% बेटर कर सको, तो आप एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद, एक साल बाद और 10 साल बाद आप में इतना बड़ा चेंज आ जाएगा। तो हर चीज़ में कंसिस्टेंट रहना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है स्पेशली सेल्स के अंदर। तो ये अगर आप 10 इमोशंस मास्टर कर लेंगे तो आप best salesman in the world बन सकते हैं। फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी इंडस्ट्री क्या है, आप सोप इंडस्ट्री से हैं, स्पाइस इंडस्ट्री से हैं, शू इंडस्ट्री से हैं, गारमेंट इंडस्ट्री से हैं, फ़ोन इंडस्ट्री से हैं, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री से हैं, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से हैं, मार्बल इंडस्ट्री से हैं, जिस भी इंडस्ट्री से आप हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। If you have to become the best, अगर आपको बेस्ट Salesman बनना है तो आपको अपने इमोशंस के ऊपर कंट्रोल करना पड़ेगा, अपने थॉट्स के ऊपर कंट्रोल करना पड़ेगा, क्योंकि जो आदमी अपने इमोशंस को मास्टर कर लेगा वो अपनी लाइफ को मास्टर कर लेगा। तो इसलिए ये मेरा मैसेज है आपसे, ये मैंने आपसे चीजें शेयर करी from the book the greatest salesman in the world. I hope आपको अच्छा लगा हो। इसी तरीके से और इम्पोर्टेंट इनपुट आपसे शेयर करता रहूँगा। और हमारी ये जो पूरी सेल्स कम्युनिटी है, इसको जो हम कुछ कंट्रीब्यूट करके आगे लेके जाना चाहते हैं, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि जितने भी आपके लोग सेल्स के लाइन में आपसे टच में हैं, उनको इस ग्रुप में ऐड कराए, ताकि मिलके इसको एक पूरा एक movement, a very strong movement हम क्रिएट करें। तो thank you so very much.